नमस्कार, द संजय शो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आज हम फिर यूपी की चर्चा करने वाले हैं। यूपी के इलेक्शन में नित नए समीकरण बन रहे हैं और ये समीकरण रोचक भी बनते जा रहे हैं। यूपी में संकट में फंसी BJP ने अब खुद को संभाला है और एक ही रात में ऐसी चाल चली है कि पिछड़ों को अपनी जागीर समझ रहे अखिलेश यादव अगल बगल झांकते नजर आएंगे और पिछड़े की बात करते हुए BJP छोड़ने वाले नेताओं की घिघी भी बंध जाएगी। BJP ने एक ही रात में ऐसी खिचड़ी चढ़ाई है कि उस खिचड़ी से अब हिंदुत्व के साथ ही पिछड़ों की भी खुशबू उठने वाली है और BJP को उम्मीद है कि उसकी खिचड़ी का स्वाद भी सबसे बेहतर होगा। यूपी में इलेक्शन की तारीखों की घोषणा होने के बाद अब तक जो कुछ हुआ है उससे ऐसा लगता है कि इस बार समाजवादी पार्टी और BJP के बीच ही मुख्य मुकाबला होने जा रहा है। एक को पिछड़ों पर भरोसा है तो दूसरे को हिंदुत्व पर। BJP ने कुछ समय पहले कुछ विधायकों और मंत्रियों के टिकट काटने के संकेत दिए थे, पर BJP का टिकट बंटे इससे पहले ही उसके कई मंत्री और विधायक समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। कहते हैं अभी भी कई नेता BJP छोड़कर भागने वाले हैं। समाजवादी पार्टी ने इस बार चुनाव में ओबीसी को ही मुद्दा बना लिया है। उसे लगता है कि इस वर्ग का प्रतिनिधित्व वही करती है, इसलिए समाजवादियों को ही पिछड़ों का वोट मिलना चाहिए। पिछली बार पिछड़ों ने BJP को ही वोट दे दिया था, इसलिए इस बार वो पिछड़ों को BJP से दूर ले जाने की रणनीति पर काम कर रही है। इसी रणनीति के चलते पिछले चुनाव के दौरान अलग-अलग दलों से BJP में शामिल हुए ओबीसी नेताओं को समाजवादी पार्टी ने अपने साथ मिला लिया है। उसे लगता है कि इन वर्गों के नेताओं को BJP से दूर करने पर उसका वोट बैंक पक्का हो जाएगा। अब तक यादव मुस्लिम कार्ड खेलते रहे अखिलेश यादव गैर यादव ओबीसी वोट बैंक पर नजर गड़ाए हुए हैं। उनको लगता है कि कुछ नेताओं को अपनी पार्टी में ले आने से बाकी पिछड़े वर्ग वाले भी उनके साथ आ जाएंगे, इसके बिना उनकी नैया पार नहीं लग सकती। पिछले तीन चार दिनों में जो स्थिति BJP के भीतर बनी है उससे ऐसा लगता था कि पार्टी मुश्किल में फंस गई है और अगर यही स्थिति रही तो उसे नुकसान हो सकता है। पर अब BJP ने अखिलेश यादव की राजनीति की काट निकाल ली है।
एक दिन पहले ही खबर आई कि BJP जातिवाद के असर को खत्म करने के लिए हिंदुत्व का कार्ड खेलेगी और योगी आदित्यनाथ को अयोध्या से चुनाव लड़वाएगी। ऐसा होने पर अयोध्या और राम मंदिर का मुद्दा बिना कुछ किए ही चर्चा में रहेगा और उसकी लगातार गूंज हिंदू समाज को BJP की तरफ जाने के लिए प्रेरित करेगी। विपक्ष को सबसे अधिक डर इसी एक मुद्दे से लगता है। अब BJP ने पिछड़ा कार्ड का भी तोड़ निकाल लिया है। कल तक झटके खा रहे BJP के नेता अब हमलावर मोड में आ गए हैं। डैमेज कंट्रोल के लिए नेताओं के बयान जारी हो रहे हैं। BJP ने अब एक नया पासा फेंका है और कहा है, इस देश के सबसे बड़े ओबीसी नेता तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। अब यूपी के ओबीसी वर्ग को तय करना है कि अखिलेश के साथ सत्ता के लालच में गए नेताओं का साथ देना है या फिर नरेंद्र मोदी के साथ जाना है। BJP अब पूरे चुनाव में मोदी को पिछड़े वर्ग का नेता बनाकर घुमाने की योजना बना चुकी है। पिछड़ों से कहा जाएगा, मोदी जैसे बड़े नेता का साथ लेना और साथ देना ज़्यादा फायदेमंद होगा। यानी हिंदुत्व के साथ पिछड़े की डबल डोज लेकर BJP उतरेगी। और याद रखें, मोदी जब पिछड़ों के बीच उनके प्रतिनिधि की तरह जाएंगे तो अखिलेश के साथ सपने देख रहे नेता कहीं भी नहीं टिकेंगे। नरेंद्र मोदी ओबीसी समाज से आते हैं, इसीलिए इस समाज के लोगों के बीच आसानी से जगह बना सकते हैं। BJP आने वाले दिनों में पिछड़ों का भी मुद्दा उठाकर अखिलेश को घेरेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने BJP छोड़कर जाने वाले नेताओं पर टिप्पणी करते हुए कहा है कि वंशवाद और परिवार की राजनीति करने वाले सामाजिक न्याय की लड़ाई नहीं लड़ सकते। योगी ने गरीबों के लिए अपने शासन में हुए काम गिनाए हैं और अखिलेश की सरकार के दौरान हुए कामों का आंकड़ा भी जारी किया है। दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ ने मकर संक्रांति पर गोरखपुर में अपनी पार्टी के एक दलित कार्यकर्ता के परिवार के साथ खाना खाकर बड़ा संदेश उस समाज को भी दे दिया है। अभी ज़्यादा दिन नहीं गुजरे हैं जब मोदी ने कुंभ के समय सफाई कर्मियों के पैर धोकर उनको अपने पक्ष में ले लिया था। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के उद्घाटन के लिए गए मोदी ने काशी में निर्माण कार्य में लगे श्रमिकों पर फूल भी बरसाए थे। ये श्रमिक पिछड़े और दलित वर्ग से ही आते हैं। मोदी को चुनाव के दौरान दलित और पिछड़ों का सबसे बड़ा हमदर्द BJP बताएगी और हिंदुत्व का सहारा तो उसके पास है ही। इस एक तीर से BJP को समाजवादियों समेत बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस पर बढ़त मिलती दिख रही है।
हाँ, अभी इतने से उसका काम खत्म नहीं होगा, उसे अब अपने पुराने दोस्त शिवसेना के खिलाफ भी कोई पैंतरा खोजना होगा, जो उसके हिंदू वोटों को काटने की फिराक में यूपी चुनाव लड़ने जा रही है। तो अब देखना होगा BJP की इस खिचड़ी का जवाब अखिलेश और बाकी विपक्ष किस तरह देता है। फिलहाल चर्चा को यहीं रोकते हैं। यूपी चुनाव पर लगातार हम आपको इसी तरह की रोचक जानकारियां देते रहेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिए। साथ ही IBC24 के हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार।